सल्तनत काल। दिल्ली सल्तनत दिल्ली में स्थित एक इस्लामी साम्राज्य था जो 320 वर्षों 1206-1526 तक भारतीय उपमहाद्वीप के बड़े हिस्से में फैला था। पाँच राजवंशों ने क्रमिक रूप से दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। मामलुक वंश एक दो शून्य छः, एक दो नौ शून्य, खिलजी वंश एक दो नौ शून्य, एक तीन दो शून्य, तुगलक वंश एक तीन दो शून्य, एक चार एक चार, सैयद वंश एक चार एक चार, एक चार पाँच एक और लोधी वंश एक चार पाँच एक, एक पाँच दो छः। इसने आधुनिक भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश के साथ साथ दक्षिणी नेपाल के कुछ हिस्सों में बड़े पैमाने पर क्षेत्र को कवर किया। घुरिद वंश के उत्तराधिकारी के रूप में दिल्ली सल्तनत मूल रूप से मुहम्मद गोरी, जिन्होंने उत्तरी भारत के बड़े हिस्से पर विजय प्राप्त की थी, के तुर्क दास जनरलों द्वारा शासित कई रियासतों में से एक था, जिसमें यिल्दिज, ऐबक और कुबाचा शामिल थे, जिन्हें विरासत में मिला था और घुरिद प्रदेशों को आपस में बांट लिया। लंबे समय तक अंतर्कलह के बाद खिलजी क्रांति में मामलुकों को उखाड़ फेंका गया, जिसने तुर्कों से सत्ता के हस्तांतरण को एक विषम भारतीय मुस्लिम कुलीनता के रूप में चिन्हित किया। परिणामी दोनों खिलजी और तुगलक राजवंशों ने क्रमशः दक्षिण भारत में तेजी से मुस्लिम विजय की एक नई लहर देखी। सल्तनत अंततः तुगलक वंश के दौरान अपनी भौगोलिक पहुँच के चरम पर पहुँच गई, जिसने अधिकांश भारतीय उपमहाद्वीप पर कब्जा कर लिया। इसके बाद हिंदू विजय के कारण गिरावट आई। विजयनगर साम्राज्य ये और मेवाड़ जैसे हिंदू राज्यों ने स्वतंत्रता पर जोर दिया और बंगाल सल्तनत जैसे नए मुस्लिम सल्तनत टूट गए। 1526 में मुगल साम्राज्य द्वारा सल्तनत पर विजय प्राप्त की गई और उसका उत्तराधिकारी बना। सल्तनत को भारतीय उपमहाद्वीप के एक वैश्विक महानगरीय संस्कृति में एकीकरण के लिए जाना जाता है, जैसा कि हिंदुस्तानी भाषा और भारत इस्लामी वास्तुकला के विकास में ठोस रूप से देखा जाता है। मंगोलों द्वारा हमलों को पीछे हटाने के लिए कुछ शक्तियों में से एक होने के नाते चगताई से खांटे और इस्लामी इतिहास में कुछ महिला शासकों में से एक रजिया सुल्ताना, जिन्होंने 1236 से 1240 तक शासन किया। भारत और बंगाल और विश्वविद्यालयों और पुस्तकालयों का विनाश। पश्चिम और मध्य एशिया पर मंगोलियाई छापे ने उपमहाद्वीप में भागे हुए सैनिकों, बुद्धिजीवियों, मनीषियों, व्यापारियों, कलाकारों और कारीगरों के सदियों के प्रवास के लिए दृश्य स्थापित किया, जिससे भारत और शेष क्षेत्र में इस्लामी संस्कृति की स्थापना हुई। इतिहास। भारत में दिल्ली सल्तनत के उदय के पीछे का संदर्भ एक व्यापक प्रवृत्ति का हिस्सा था, जिसने पूरे दक्षिणी और पश्चिमी एशिया सहित अधिकांश एशियाई महाद्वीप को प्रभावित किया। मध्य एशियाई कदमों से खानाबदोश तुर्क लोगों की आमद। इसका पता नौवीं शताब्दी में लगाया जा सकता है, जब इस्लामिक खिलाफत ने मध्य पूर्व में विखंडन शुरू किया, जहाँ प्रतिद्वंद्वी राज्यों में मुस्लिम शासकों ने मध्य एशियाई कदमों से गैर मुस्लिम खानाबदोश तुर्कों को गुलाम बनाना शुरू कर दिया और उनमें से कई को वफादार सैन्य दास बनने के लिए उठाया, जिन्हें मामलुक कहा जाता है।
जल्द ही तुर्क मुस्लिम भूमि की ओर पलायन कर रहे थे और इस्लामी हो रहे थे। तुर्किक मामलुक गुलामों में से कई अंततः शासक बनने के लिए उठे और मुस्लिम दुनिया के बड़े हिस्से पर विजय प्राप्त की। भारतीय उपमहाद्वीप पर अपना ध्यान केंद्रित करने से पहले मिस्र से लेकर वर्तमान अफगानिस्तान तक मामलुक सल्तनत की स्थापना की। यह इस्लाम के प्रसार से पहले की एक लंबी प्रवृत्ति का भी हिस्सा है। इतिहास में अन्य बसे हुए कृषि प्रधान समाजों की तरह भारतीय उपमहाद्वीप में अपने लंबे इतिहास में खानाबदोश जनजातियों द्वारा हमला किया गया है। उपमहाद्वीप पर इस्लाम के प्रभाव का मूल्यांकन करते समय यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि उत्तर पश्चिमी उपमहाद्वीप पूर्व इस्लामिक युग में मध्य एशिया से आक्रमण करने वाली जनजातियों का लगातार लक्ष्य था। इस अर्थ में मुस्लिम घुसपैठ और बाद में मुस्लिम आक्रमण पहली सहस्राब्दी के दौरान पहले के आक्रमणों के समान नहीं थे। नौ सौ बासठ ईस्वी तक दक्षिण एशिया में हिंदू और बौद्ध साम्राज्यों को मध्य एशिया से मुस्लिम सेनाओं की कई छापेमारी का सामना करना पड़ा। उनमें से एक तुर्क मामलुक सैन्य गुलाम का पुत्र गजनी का महमूद था, जिसने नौ सौ सत्तानवे और 1030 के बीच सत्रह बार सिंधु नदी के पूर्व से लेकर यमुना नदी के पश्चिम तक उत्तर भारत में राज्यों पर छापा मारा और लूटा। गजनी के महमूद ने खजाने पर छापा मारा लेकिन वापस ले लिया। हर बार केवल पश्चिमी पंजाब में इस्लामी शासन का विस्तार। महमूद गजनी के बाद भी मुस्लिम सरदारों द्वारा उत्तर भारतीय और पश्चिमी भारतीय राज्यों पर छापे का सिलसिला जारी रहा। छापे इस्लामी राज्यों की स्थायी सीमाओं को स्थापित या विस्तारित नहीं करते थे। इसके विपरीत घुरिद सुल्तान मुइज़्ज़ुद्दीन मुहम्मद गोरी आमतौर पर घ र के मुहम्मद के रूप में जाना जाता है, ने 1173 में उत्तर भारत में विस्तार का एक व्यवस्थित युद्ध शुरू किया। उसने अपने लिए एक रियासत बनाने और इस्लामी दुनिया का विस्तार करने की मांग की। गोर के मुहम्मद ने सिंधु नदी के पूर्व में फैले अपने स्वयं के सुन्नी इस्लामी राज्य का निर्माण किया और इस प्रकार उन्होंने दिल्ली सल्तनत नामक मुस्लिम साम्राज्य की नींव रखी। कुछ इतिहासकार उस समय तक दक्षिण एशिया में मुहम्मद गोरी की उपस्थिति और भौगोलिक दावों के कारण ग्यारह सौ बानवे से दिल्ली सल्तनत का वर्णन करते हैं। गोरी की 1206 में हत्या कर दी गई थी, कुछ खातों में इस्माइली शिया मुसलमानों द्वारा या दूसरों में खोखरों द्वारा। हत्या के बाद गोरी के गुलामों में से एक तुर्क कुतुब अल दीन ऐबक ने सत्ता संभाली, जो दिल्ली का पहला सुल्तान बना। कुतुब अल दीन ऐबक मुइज़्ज़ुद्दीन मुहम्मद गोरी, जिसे आमतौर पर घोर के मुहम्मद के रूप में जाना जाता है, का एक पूर्व गुलाम, दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था। ऐबक कुमान किपचक तुर्किक मूल का था और उसके वंश के कारण उसके वंश को मामलुक गुलाम मूल वंश, इराक के मामलुक वंश या मिस्र के मामलुक वंश के साथ भ्रमित नहीं होना के रूप में जाना जाता है। ऐबक ने 1206 से 1210 तक चार साल तक दिल्ली के सुल्तान के रूप में शासन किया। ऐबक अपनी उदारता के लिए जाना जाता था और लोग उसे लखदाता कहते थे।
ऐबक की मृत्यु के बाद आराम शाह ने 1210 में सत्ता संभाली, लेकिन 1211 में ऐबक के दामाद शम्सुद्दीन इल्तुतमिश ने उसकी हत्या कर दी। इल्तुतमिश की शक्ति अनिश्चित थी और कई मुस्लिम अमीरों रईसों ने उसके अधिकार को चुनौती दी क्योंकि वे कुतुब अल दीन ऐबक के समर्थक थे। विजय की एक श्रृंखला और विपक्ष के क्रूर निष्पादन के बाद इल्तुतमिश ने अपनी शक्ति को मजबूत किया। उनके शासन को कई बार चुनौती दी गई, जैसे कि कुबाचा द्वारा, और इसके कारण युद्धों की एक श्रृंखला हुई। इल्तुतमिश ने मुस्लिम शासकों के साथ साथ हिंदू शासकों से रणथंभौर और शिवालिक से मुल्तान और बंगाल पर विजय प्राप्त की। उसने ताज अल दीन यिल्दिज पर भी हमला किया, पराजित किया और उसे मार डाला, जिसने मुइज़ुद्दीन मुहम्मद गोरी के उत्तराधिकारी के रूप में अपने अधिकारों का दावा किया। इल्तुतमिश का शासन 1236 तक चला। उसकी मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत ने कमजोर शासकों का उत्तराधिकार देखा, मुस्लिम कुलीनता, हत्याओं और अल्पकालिक कार्यकाल पर विवाद किया। सत्ता रुकन द दीन फिरोज से रजिया सुल्ताना और अन्य में स्थानांतरित हो गई, जब तक कि गयासुद्दीन बलबन सत्ता में नहीं आया और 1266 से 1287 तक शासन किया। वह सत्रह वर्षीय मुइज़ुद्दीन कैकाबाद द्वारा सफल हुआ, जिसने जलालुद सेना के कमांडर के रूप में दीन फिरोज खिलजी खिलजी ने कैकाबाद की हत्या की और सत्ता संभाली। इस प्रकार मामलुक वंश का अंत हुआ और खिलजी वंश की शुरुआत हुई। कुतुब अल दीन ऐबक ने कुतुब मीनार के निर्माण की शुरुआत की। यह ज्ञात है कि ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू किया था, लेकिन इसे पूरा किए बिना ही उसकी मृत्यु हो गई। इसे बाद में उनके दामाद इल्तुतमिश ने पूरा किया। कुव्वतुल इस्लाम, इस्लाम की ताकत मस्जिद ऐबक द्वारा बनाई गई थी, जो अब यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है। कुतुब मीनार परिसर या कुतुब परिसर का विस्तार इल्तुतमिश द्वारा किया गया था और बाद में चौदहवीं शताब्दी की शुरुआत में अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी वंश का दूसरा शासक द्वारा किया गया था। मामलुक राजवंश के दौरान अफगानिस्तान और फारस के कई रईसों ने प्रवास किया और भारत में बस गए, क्योंकि पश्चिम एशिया मंगोल घेराबंदी में आ गया था। खिलजी वंश तुर्क अफगान विरासत का था। वे मूल रूप से तुर्क मूल के थे। भारत में दिल्ली जाने से पहले वे लंबे समय से वर्तमान अफगानिस्तान में बस गए थे। खिलजी नाम एक अफगान शहर को संदर्भित करता है जिसे कलाती खिलजी, खिलजी का किला के नाम से जाना जाता है। कुछ अफगान आदतों और रीति रिवाजों को अपनाने के कारण उन्हें दूसरों द्वारा अफगान के रूप में माना जाता था। इसके परिणामस्वरूप राजवंश को तुर्को अफगान कहा जाता है। राजवंश के बाद में भारतीय वंश भी था, झटिपाली देवगिरी के रामचंद्र की बेटी अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी और शिहाबुद्दीन उमर की मां के माध्यम से। खिलजी वंश का पहला शासक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था। वह खिलजी क्रांति के बाद सत्ता में आया, जिसने तुर्क रईसों के एकाधिकार से एक विषम भारतीय मुस्लिम कुलीन वर्ग को सत्ता के हस्तांतरण को चिन्हित किया। खिलजी और भारत मुस्लिम गुट को धर्मांतरितों की बढ़ती संख्या से मजबूत किया गया था और हत्याओं की एक श्रृंखला के माध्यम से सत्ता संभाली थी। मुइज़ुद्दीन कैकाबाद की हत्या कर दी गई और जलाल अद-दीन ने एक सैन्य तख्ता पलट में सत्ता संभाली।
अपने स्वर्गारोहण के समय वह लगभग सत्तर वर्ष का था और आम जनता के लिए एक सौम्य, विनम्र और दयालु सम्राट के रूप में जाना जाता था। जलालुद्दीन फिरोज ने बारह सौ छियानवे में अपने भतीजे और दामाद जूना मुहम्मद खिलजी द्वारा हत्या करने से पहले छह साल तक शासन किया, जिसे बाद में अलाउद्दीन खिलजी के नाम से जाना जाने लगा। अलाउद्दीन ने कारा प्रांत के गवर्नर के रूप में अपना सैन्य करियर शुरू किया, जहां से उन्होंने लूट और लूट के लिए मालवा बारह सौ बानवे और देवगिरी बारह सौ चौरानवे पर दो छापे मारे। सत्ता संभालने के बाद उनका सैन्य अभियान इन भूमियों के साथ साथ अन्य दक्षिण भारतीय राज्यों में भी लौट आया। उसने गुजरात, रणथंभौर, चित्तौड़ और मालवा पर विजय प्राप्त की। हालाँकि, मंगोल हमलों और उत्तर पश्चिम से लूट के छापे के कारण ये जीत कम हो गई थी। मंगोलों ने लूटपाट के बाद वापस ले लिया और दिल्ली सल्तनत के उत्तर पश्चिमी हिस्सों पर हमला करना बंद कर दिया। मंगोलों के पीछे हटने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर और खुसरो खान जैसे सेनापतियों की मदद से दिल्ली सल्तनत को दक्षिणी भारत में विस्तारित करना जारी रखा। उन्होंने जिन लोगों को पराजित किया, उनसे बहुत युद्ध की लूट अमवतन एकत्र की। उसके कमांडरों ने युद्ध की लूट का माल इकट्ठा किया और घनिमा का भुगतान किया, जिससे खिलजी शासन को मजबूत करने में मदद मिली। लूट के बीच वारंगल लूट थी, जिसमें प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा भी शामिल था। अलाउद्दीन खिलजी ने कर नीतियों को बदल दिया, कृषि करों को 20 प्रतिशत से बढ़ाकर 50 प्रतिशत अनाज और कृषि उपज में देयक स्थानीय प्रमुखों द्वारा एक किए गए करों पर भुगतान और कमीशन को समाप्त कर दिया, उनके अधिकारियों के बीच सामाजिकरण पर प्रतिबंध लगा दिया। उनके खिलाफ किसी भी विरोध को रोकने में मदद करने के लिए कुलीन परिवारों और उन्होंने अधिकारियों, कवियों और विद्वानों के वेतन में कटौती की। इन कर नीतियों और व्यय नियंत्रणों ने उसकी बढ़ती हुई सेना की रखवाली करने के लिए उसके खजाने को मजबूत किया। उन्होंने राज्य में सभी कृषि उत्पादों और वस्तुओं पर मूल्य नियंत्रण की शुरुआत की, साथ ही यह भी नियंत्रित किया कि ये सामान कहाँ, कैसे और किसके द्वारा बेचा जा सकता है। शहानाए मंडी नामक बाजार बनाए गए। मुस्लिम व्यापारियों को इन मंडियों में आधिकारिक की मतों पर खरीदने और फिर से बेचने के लिए विशेष परमिट और एकाधिकार दिया गया था। इन व्यापारियों के अलावा कोई भी किसानों से खरीद नहीं सकता था और न ही शहरों में बेच सकता था। इन मंडी नियमों का उल्लंघन करने वालों को गंभीर रूप से दंडित किया जाता था, अक्सर विच्छेदन द्वारा। अनाज के रूप में एकत्र किए गए करों को राज्य के भंडार में रखा जाता था। इसके बाद के अकालों के दौरान इन अन्न भंडारों ने सेना के लिए पर्याप्त भोजन सुनिश्चित किया। इतिहासकार अलाउद्दीन खिलजी को एक अत्याचारी के रूप में नोट करते हैं। जिस किसी को भी अलाउद्दीन को इस शक्ति के लिए खतरा होने का संदेह था, उसे उस परिवार की महिलाओं और बच्चों के साथ मार दिया गया। वह अंततः अपने अधिकांश रईसों पर अविश्वास करने लगा और अपने स्वयं के दासों और परिवार के केवल कुछ मुट्ठी भर लोगों का पक्ष लिया। बारह में दिल्ली के निकट पंद्रह हजार से तीस हजार लोगों के बीच, जो हाल ही में इस्लाम में परिवर्तित हुए थे, एक विद्रोह के डर से एक ही दिन में कत्ल कर दिया गया था। वह युद्ध में पराजित राज्यों के खिलाफ अपनी क्रूरता के लिए भी जाना जाता है। 1316 में अलाउद्दीन की मृत्यु के बाद उसका हिजड़ा जनरल मलिक काफूर, जो एक हिंदू परिवार में पैदा हुआ था, लेकिन इस्लाम में परिवर्तित हो गया, ने वास्तविक शक्ति ग्रहण की और पश्तूनों जैसे गैर खल्ज रईसों द्वारा समर्थित था, विशेष रूप से कमाल अल दीन गुर्ग। हालाँकि, उन्हें खल्ज रईसों के बहुमत के समर्थन की कमी थी, जिन्होंने खुद के लिए सत्ता लेने की उम्मीद में उनकी हत्या कर दी थी। हालाँकि नए शासक ने काफूर के हत्यारों को मार डाला था। अंतिम खिलजी शासक अलाउद्दीन खिलजी का 18 वर्षीय पुत्र कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी था, जिसने चार साल तक शासन किया था, इससे पहले कि वह हिंदू मूल के एक अन्य गुलाम जनरल खुसरो खान द्वारा मारा गया था, जो इस्लाम से वापस आ गया था और बड़प्पन में अपने हिंदू बाराडू सैन्य कबीले का समर्थन किया। खुसरो खान का शासन केवल कुछ महीनों तक चला, जब गाजी मलिक, जिसे बाद में गियाथ अल दीन तुगलक कहा जाने लगा, ने उसे पंजाबी खोखर आदिवासी की मदद से हरा दिया और 1320 में सत्ता संभाली। इस प्रकार खिलजी वंश को समाप्त किया और तुगलक वंश की शुरुआत की। तुगलक वंश 1320 से 14वीं शताब्दी के अंत तक चला। पहले शासक गाजी मलिक ने अपना नाम गियाथ अल दीन तुगलक रखा और विद्वानों के कार्यों में तुगलक शाह के रूप में भी जाना जाता है। वह विनम्र मूल का था, लेकिन आमतौर पर एक मिश्रित तुर्क भारतीय लोगों के रूप में माना जाता था। गियाथ अल दीन ने पाँच साल तक शासन किया और दिल्ली के पास तुगलकाबाद नाम के एक शहर का निर्माण किया। विंसेंट स्मिथ जैसे कुछ इतिहासकारों के अनुसार उन्हें उनके बेटे जूना खान ने मार दिया था, जिन्होंने तब 1325 में सत्ता संभाली थी। जूना खान ने अपना नाम बदलकर मुहम्मद बिन तुगलक रखा और 26 साल तक शासन किया। उनके शासन के दौरान दिल्ली सल्तनत भौगोलिक पहुँच के मामले में अपने चरम पर पहुँच गई, जिसमें अधिकांश भारतीय उपमहाद्वीप शामिल थे। मुहम्मद बिन तुगलक एक बुद्धिजीवी थे, जिन्हें कुरान, फ़िक़्ह, कविता और अन्य क्षेत्रों का व्यापक ज्ञान था। उन्हें अपने रिश्तेदारों और वजीरों मंत्रियों पर भी गहरा शक था, अपने विरोधियों के साथ बेहद गंभीर और ऐसे फैसले लिए जिनसे आर्थिक उथल-पुथल हुई। उदाहरण के लिए, उन्होंने चांदी के सिक्कों के अंकित मूल्य के आधार धातुओं से सिक्कों की ढलाई का आदेश दिया, एक निर्णय जो विफल रहा क्योंकि आम लोग अपने घरों में मौजूद आधार धातु से नकली सिक्के बनाते थे और उनका उपयोग कर और जजिया का भुगतान करने के लिए करते थे। मुहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली सल्तनत की दूसरी प्रशासनिक राजधानी के रूप में वर्तमान भारतीय राज्य महाराष्ट्र, इसका नाम बदलकर दौलताबाद में देवगिरी शहर चुना। उसने दौलताबाद में बसने के लिए अपने शाही परिवार, रईसों, सैयद, शेखों और उलेमा सहित दिल्ली की मुस्लिम आबादी के जबरन प्रवास का आदेश दिया।
पूरे मुस्लिम अभिजात वर्ग को दौलताबाद में स्थानांतरित करने का उद्देश्य उन्हें विश्व विजय के अपने मिशन में नामांकित करना था। उन्होंने प्रचारकों के रूप में अपनी भूमिका देखी, जो इस्लामी धार्मिक प्रतीकवाद को साम्राज्य की बयानबाजी के अनुकूल बनाएँगे, और यह कि सूफी अनुनय विनय करके दक्कन के कई निवासियों को मुस्लिम बना सकते हैं। तुगलक ने न रईसों को क्रूरता से दंडित किया, जो दौलताबाद जाने के इच्छुक नहीं थे, उनके आदेश का पालन न करने को विद्रोह के बराबर मानते हुए। फरिश्ता के अनुसार, जब मंगोल पंजाब पहुँचे तो सुल्तान ने अभिजात वर्ग को वापस दिल्ली लौटा दिया, हालाँकि दौलताबाद एक प्रशासनिक केंद्र के रूप में बना रहा। अभिजात वर्ग के दौलताबाद में स्थानांतरण का एक परिणाम सुल्तान के प्रति कुलीनता से घृणा थी, जो लंबे समय तक उनके मन में बनी रही। दूसरा परिणाम यह था कि वह एक स्थिर मुस्लिम अभिजात वर्ग बनाने में कामयाब रहे और इसके परिणाम स्वरूप दौलताबाद की मुस्लिम आबादी में वृद्धि हुई, जो दिल्ली नहीं लौटे, जिसके बिना विजयनगर को चुनौती देने के लिए बहमनी साम्राज्य का उदय संभव नहीं होता। दक्कन क्षेत्र में मुहम्मद बिन तुगलक के कारनामों ने विनाश और अपवित्रता के अभियानों को भी चिन्हित किया। उदाहरण के लिए, स्वयंभू शिव मंदिर और हजार स्तंभ मंदिर। मुहम्मद बिन तुगलक के खिलाफ विद्रोह 1327 में शुरू हुआ, उसके शासनकाल में जारी रहा और समय के साथ सल्तनत की भौगोलिक पहुँच कम हो गई। विजयनगर साम्राज्य दक्षिणी भारत में दिल्ली सल्तनत के हमलों की सीधी प्रतिक्रिया के रूप में उत्पन्न हुआ और दक्षिण भारत को दिल्ली सल्तनत के शासन से मुक्त कराया। 1330 के दशक में मुहम्मद बिन तुगलक ने चीन पर आक्रमण का आदेश दिया, हिमालय पर अपनी सेना का एक हिस्सा भेज दिया। हालाँकि वे कांगड़ा राज्य से हार गए थे। उनके शासनकाल के दौरान तेरह से 1332 तक आधार धातु के सिक्कों जैसी उनकी नीतियों से राज्य के राजस्व में गिरावट आई। पूरे राज्य में अकाल, व्यापक गरीबी और विद्रोह बढ़ गया। 1338 में उसके अपने भतीजे ने मालवा में विद्रोह कर दिया, जिस पर उसने हमला किया, पकड़ लिया और ज़िंदा भाग गया। तेरह तक स्थानीय मुस्लिम राज्यपालों के अधीन पूर्वी क्षेत्रों और हिंदू राजाओं के नेतृत्व में दक्षिणी भागों ने विद्रोह कर दिया था और दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्रता की घोषणा की थी। मुहम्मद बिन तुगलक के पास सिकुड़ते राज्य का जवाब देने के लिए संसाधन या समर्थन नहीं था। इतिहासकार वालफोर्ड ने दिल्ली का वर्णन न किया और आधार धातु सिक्का प्रयोग के बाद के वर्षों में मुहम्मद बिन तुगलक के शासन के दौरान भारत के अधिकांश लोगों को गंभीर अकालों का सामना करना पड़ा। तेरह तक बहमनी सल्तनत दक्षिण एशिया के दक्कन क्षेत्र में एक स्वतंत्र और प्रतिस्पर्धी मुस्लिम राज्य बन गया था। मुहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु तेरह सौ इक्यावन में गुजरात में लोगों का पीछा करने और उन्हें दंडित करने की कोशिश में हुई थी जो दिल्ली सल्तनत के खिलाफ विद्रोह कर रहे थे। वह फिरोज शाह तुगलक एक तीन पाँच एक एक तीन आठ आठ द्वारा सफल हुआ, जिसने तेरह सौ उनसठ में 11 महीने के लिए बंगाल के साथ युद्ध छेड़कर पुराने राज्य की सीमा को फिर से हासिल करने की कोशिश की। हालाँकि, बंगाल नहीं गिरा। फिरोज शाह ने सैंतीस वर्षों तक शासन किया। उनके शासनकाल ने यमुना नदी से एक सिंचाई नहर चालू करके खाद्य आपूर्ति को स्थिर करने और अकाल को कम करने का प्रयास किया।
एक शिक्षित सुल्तान, फिरोज शाह ने एक संस्मरण छोड़ा। इसमें उन्होंने लिखा है कि उन्होंने यातना के अभ्यास पर प्रतिबंध लगा दिया, जैसे कि विच्छेदन, आँखों से आँसू निकलना, लोगों को जीवित देखना, सजा के रूप में लोगों की हड्डियों को कुचलना, गले में पिघला हुआ सीसा डालना, लोगों को आग लगाना, हाथों और पैरों में कील ठोकना आदि। अन्य, उन्होंने यह भी लिखा कि उन्होंने रिफविस शिया मुस्लिम और महदी संप्रदायों द्वारा लोगों को अपने धर्म में धर्मांतरित करने के प्रयासों को बर्दाश्त नहीं किया और न ही उन हिंदुओं को बर्दाश्त किया, जिन्होंने उन मंदिरों के पुनर्निर्माण की कोशिश की, जिन्हें उनकी सेनाओं ने नष्ट कर दिया था। फिरोज शाह तुगलक ने अपनी उपलब्धियों को सूचीबद्ध करने के लिए हिंदुओं को सुन्नी इस्लाम में परिवर्तित करने के लिए करों और जजिया से छूट की घोषणा की और नए धर्मांतरित लोगों को उपहार और सम्मान के साथ शामिल किया। इसके साथ ही उन्होंने तीन स्तरों पर करों और जजिया का आकलन किया और अपने पूर्ववर्तियों की प्रथा को रोक दिया, जिन्होंने ऐतिहासिक रूप से सभी हिंदू ब्राह्मणों को जजिया से छूट दी थी। उन्होंने अपनी सेवा में दासों और मुस्लिम रईसों की संख्या में भी काफी विस्तार किया। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में यातना के चरम रूपों में कमी, समाज के चुनिंदा हिस्सों के लिए एहसानों को समाप्त करने, लेकिन लक्षित समूहों की असहिष्णुता और उत्पीड़न में भी वृद्धि हुई, जिसके परिणामस्वरूप आबादी के महत्वपूर्ण हिस्सों को इस्लाम में परिवर्तित कर दिया गया। फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु ने राज्य की अराजकता और विघटन को जन्म दिया। इस राजवंश के अंतिम शासकों ने तेरह सौ चौरानवे से तेरह सौ सत्तानवे तक खुद को सुल्तान कहा। नसीर उद दीन महमूद शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक के पोते, जिन्होंने दिल्ली से शासन किया, और नासिर उद दीन नुसरत शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक के एक अन्य रिश्तेदार, जिन्होंने फिरोजाबाद से शासन किया, जो दिल्ली से कुछ मील की दूरी पर था। तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर के आक्रमण तक दोनों रिश्तेदारों के बीच लड़ाई जारी रही। तैमूर, जिसे पश्चिमी विद्वानों के साहित्य में तामिरलेन के नाम से भी जाना जाता है, तैमूर साम्राज्य का तुर्किक मंगोल शासक था। वह दिल्ली सल्तनत के शासकों की कमजोरी और झगड़ों से अवगत हो गया, इसलिए उसने अपनी सेना के साथ दिल्ली की ओर कूच किया। पूरे रास्ते लूटपाट और हत्या की। दिल्ली में तैमूर द्वारा किए गए नरसंहार का अनुमान सौ शून्य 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 से दो सौ शून्य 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 लोगों के बीच है। तैमूर का भारत में रहने या शासन करने का कोई इरादा नहीं था। उसने पार की हुई जमीनों को लूटा, फिर लूटा और दिल्ली को जला दिया। पाँच दिनों में तैमूर और उसकी सेना ने एक नरसंहार किया। फिर उसने धन इकट्ठा किया, महिलाओं को पकड़ लिया और लोगों, विशेषकर कुशल कारीगरों को गुलाम बना लिया और इस लूट के साथ समरकंद लौट आया। दिल्ली सल्तनत के भीतर लोगों और जमीनों को अराजकता, अराजकता और महामारी की स्थिति में छोड़ दिया गया था। नासिर उद दीन महमूद शाह तुगलक, जो तैमूर के आक्रमण के दौरान गुजरात भाग गया था, लौट आया और दरबार में विभिन्न गुटों की कठपुतली के रूप में तुगलक वंश के अंतिम शासक के रूप में नामात्र का शासन किया।
सैयद वंश ने 1415 से चौदह सौ इक्यावन तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। तैमूर के आक्रमण और लूट ने दिल्ली सल्तनत को जर्जर अवस्था में छोड़ दिया था और सैयद वंश के शासन के बारे में बहुत कम जानकारी है। एनीमेरी शिमिल ने राजवंश के पहले शासक को खिज्र खान के रूप में नोट किया, जिन्होंने तैमूर का प्रतिनिधित्व करने का दावा करके सत्ता संभाली। उनके अधिकार पर दिल्ली के निकट के लोगों ने भी सवाल उठाया था। उनके उत्तराधिकारी मुबारक खान थे, जिन्होंने खुद को मुबारक शाह नाम दिया और खोखर सरदारों से पंजाब में खोए हुए क्षेत्रों को वापस पाने की असफल कोशिश की। शिम्मेल के अनुसार सैयद वंश की शक्ति लड़खड़ाने के साथ भारतीय उपमहाद्वीप पर इस्लाम के इतिहास में गहरा बदलाव आया। इस्लाम के पहले प्रमुख सुन्नी संप्रदाय कमजोर हो गए, शिया जैसे वैकल्पिक मुस्लिम संप्रदाय बढ़ गए और इस्लामी संस्कृति के नए प्रतिस्पर्धी केंद्रों ने दिल्ली से बाहर जड़ें जमा ली। चौदह सौ इक्यावन में लोदी वंश द्वारा सैयद वंश को विस्थापित कर दिया गया था। लोदी वंश पश्तून अफगान लोदी जनजाति का था। बहलोल खान लोदी ने लोदी वंश की शुरुआत की और दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाले पहले पश्तून थे। बहलोल लोदी ने दिल्ली सल्तनत के प्रभाव का विस्तार करने के लिए मुस्लिम जौनपुर सल्तनत पर हमला करके अपना शासन शुरू किया और एक संधि के माध्यम से आंशिक रूप से सफल रहा। इसके बाद दिल्ली से वाराणसी तक बंगाल प्रांत की सीमा पर का क्षेत्र दिल्ली सल्तनत के प्रभाव में वापस आ गया था। बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद उनके बेटे निजाम खान ने सत्ता संभाली, अपना नाम सिकंदर लोदी रखा और चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह तक शासन किया। राजवंश के बेहतर ज्ञात शासकों में से एक सिकंदर लोदी ने अपने भाई बरबक शाह को जौनपुर से निष्कासित कर दिया, अपने बेटे जलाल खान को स्थापित किया। शासक फिर बिहार पर दावा करने के लिए पूर्व की ओर बढ़ा। बिहार के मुस्लिम राज्यपाल श्रद्धांजलि और कर देने के लिए सहमत हो गए, लेकिन दिल्ली सल्तनत से स्वतंत्र रूप से संचालित हुए। सिकंदर लोदी ने विशेष रूप से मथुरा के आसपास के मंदिरों को नष्ट करने के अभियान का नेतृत्व किया। उन्होंने अपनी राजधानी और दरबार को दिल्ली से आगरा ले जाया, जो एक प्राचीन हिंदू शहर था, जो दिल्ली सल्तनत काल की शुरुआत में लूट और हमलों के दौरान नष्ट हो गया था। सिकंदर ने इस प्रकार अपने शासन के दौरान आगरा में इंडो इस्लामिक वास्तुकला के साथ इमारतों का निर्माण किया और दिल्ली सल्तनत के अंत के बाद मुगल साम्राज्य के दौरान आगरा का विकास जारी रहा। 1517 में सिकंदर लोदी की प्राकृतिक मृत्यु हो गई और उनके दूसरे बेटे इब्राहिम लोदी ने सत्ता संभाली। इब्राहिम को अफगान और फारसी रईसों या क्षेत्रीय प्रमुखों का समर्थन प्राप्त नहीं था। इब्राहिम ने अपने बड़े भाई जलाल खान पर हमला किया और उसे मार डाला, जिसे उसके पिता ने जौनपुर के गवर्नर के रूप में स्थापित किया था और उसे अमीरों और प्रमुखों का समर्थन प्राप्त था। इब्राहिम लोदी अपनी शक्ति को मजबूत करने में असमर्थ था और जलाल खान की मृत्यु के बाद पंजाब के राज्यपाल दौलत खान लोदी मुगल बाबर के पास पहुंचे और उन्हें दिल्ली सल्तनत पर हमला करने के लिए आमंत्रित किया। बाबर ने 1526 में पानीपत की लड़ाई में इब्राहिम लोदी को हराया और मार डाला।
इब्राहिम लोदी की मृत्यु ने दिल्ली सल्तनत को समाप्त कर दिया और मुगल साम्राज्य ने इसे बदल दिया। सरकार और राजनीति। इसामी और बर्नी जैसे विद्वानों ने सुझाव दिया कि दिल्ली सल्तनत का प्रागितिहास गजनवीद राज्य में था और इसके शासक महमूद गजनवी ने दिल्ली शासन के निर्माण में नींव और प्रेरणा प्रदान की। मंगोल और काफिर हिंदू इन आख्यानों में महान, अन्य थे और आदर्श राज्य के फारसी और वर्ग जागरूक, कुलीन गुणों को गजनवीद राज्य में रचनात्मक रूप से स्मारक किया गया था, जो अब दिल्ली सल्तनत के लिए टेम्पलेट हैं। एक ऐतिहासिक आख्यान के भीतर कास्टिस ने मुस्लिम राज्य कला की महान परंपराओं में सल्तनत की अधिक आत्मचिंतनशील, रैखिक जड़ें जमाने की अनुमति दी। समय के साथ, क्रमिक इंडो मुस्लिम राजवंशों ने फारसी परंपरा में का केंद्रीकृत संरचना बनाई जिसका कार्य मंगोल और हिंदू काफिरों दोनों के खिलाफ चल रहे सशस्त्र संघर्ष के लिए मानव और भौतिक संसाधनों को जुटाना था। सम्राट हिंदुओं या हरियाणा के लोगों का सुल्तान नहीं था, बल्कि सल्तनत के इतिहासकारों की नज़र में मुसलमानों ने गठित किया जिसे हाल के दिनों में स्टेट्सवोल्क कहा जाएगा। कई मुस्लिम पर्यवेक्षकों के लिए इस्लामी दुनिया के भीतर किसी भी शासक के लिए अंतिम औचित्य विश्वास की सुरक्षा और उन्नति थी। सुल्तानों के लिए, उनके गजनवीद और घुरीद पूर्ववर्तियों के लिए, इसने विधर्मी मुसलमानों का दमन किया और फिरोज शाह ने इस तथ्य को कुछ महत्व दिया कि उन्होंने अशब इल्हादु इबहत विचलित करने वाले और अक्षांशवादी के खिलाफ काम किया था। इसमें स्वतंत्र हिंदू रियासतों को लूटना और उनसे कर वसूल करना भी शामिल था। उपमहाद्वीप के भीतर शिक्षित मुस्लिम समुदाय के व्यापक स्पेक्ट्रम के अनुसार इस्लामी शासन को प्रस्तुत करने वाले हिंदू बहुदेववादियों ने संरक्षित लोगों के रूप में योग्यता प्राप्त की। सबूतों का संतुलन यह है कि चौदहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, यदि पहले नहीं, तो निश्चित रूप से गैर मुसलमानों पर भेदभावपूर्ण कर के रूप में जजिया लगाया जाता था। हालाँकि तब भी यह देखना मुश्किल है कि इस तरह के उपाय को कैसे लागू किया जा सकता था। मुस्लिम सत्ता के प्रमुख केंद्रों के बाहर दिल्ली सल्तनत ने पिछली हिंदू राजनीति के सरकारी सम्मेलनों को भी जारी रखा, जिसमें अनन्य सर्वोच्च नियंत्रण के बजाय अपने कुछ विषयों की सर्वोच्चता का दावा किया गया था। तदनुसार, इसने कुछ विजित हिंदू शासकों की स्वायत्तता और सेना में हस्तक्षेप नहीं किया, और इसमें स्वतंत्र रूप से हिंदू जागीरदार और अधिकारी शामिल थे। दिल्ली सल्तनत की आर्थिक नीति को शास्त्रीय हिंदू राजवंशों की तुलना में अर्थव्यवस्था में अधिक सरकारी भागीदारी और सरकारी नियमों को तोड़ने वाले निजी व्यवसायों के लिए दंड में वृद्धि की विशेषता थी। अलाउद्दीन खिलजी ने निजी बाजारों को चार केंद्रीकृत सरकार द्वारा संचालित बाजारों से बदल दिया, एक बाजार नियंत्रक नियुक्त किया और सभी प्रकार के सामानों पर सख्त मूल्य नियंत्रण लागू किया, टोपी से लेकर मोजे तक, कंघी से लेकर सुई तक, सब्जियों, सूप, मिठाई से लेकर चपाती, जियाउद्दीन बर्नी सी। तेरह सौ सत्तावन के अनुसार। सूखे के दौरान भी मूल्य नियंत्रण अनम्य था। पूंजीवादी निवेशकों को घोड़े के व्यापार में भाग लेने से पूरी तरह।
से प्रतिबंधित कर दिया गया था, पशु और दास दलालों को कमीशन लेने से मना कर दिया गया था, और निजी व्यापारियों को सभी पशु और दास बाजारों से हटा दिया गया था। जमाखोरी और फिरौती के खिलाफ प्रतिबंध लगाए गए थे, अन्न भंडारों का राष्ट्रीयकरण किया गया था और अनाज की मात्रा को सीमित कर दिया गया था जिसे काश्तकार निजी इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल कर सकते थे। विभिन्न लाइसेंसिंग नियम लागू किए गए थे। व्यापारियों के पंजीकरण की आवश्यकता थी और कुछ कपड़े जैसे महँगे सामान को आम जनता के लिए अनावश्यक समझा जाता था और राज्य से परमिट की आवश्यकता होती थी। ये लाइसेंस अमीरों, मलिकों और सरकार के अन्य महत्वपूर्ण व्यक्तियों को जारी किए गए थे। कृषि करों को बढ़ाकर 50 प्रतिशत कर दिया गया। व्यापारियों ने नियमों को बोझिल माना और उल्लंघनों को गंभीर रूप से दंडित किया गया, जिससे व्यापारियों में और नाराज़गी हुई। प्रणाली के कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने के लिए जासूसों का एक नेटवर्क स्थापित किया गया था। खिलजी की मृत्यु के बाद भी मूल्य नियंत्रण हटा दिए जाने के बाद भी, बर्नी का दावा है कि उनके जासूसों का डर बना रहा और लोग महँगी वस्तुओं के व्यापार से बचते रहे। सल्तनत ने कला में मानवरूपी अभ्यावेदन के इस्लामी धार्मिक निषेधों को लागू किया। दिल्ली के सुल्तानों की सेना में शुरू में घोर के मुहम्मद से संबंधी खानाबदोश तुर्किक मामलुक सैन्यदास शामिल थे। अलाई युग ने राज्य पर तुर्क एकाधिकार को समाप्त कर दिया। दिल्ली सल्तनत के अलाई युग की सेना में युद्ध की एक भारतीय सैन्य शैली थी जिसने इल्बारी मामलुक शैली की जगह ले ली थी। ऐतिहासिक खातों में नए भर्ती किए गए तुर्किक दासों के बारे में शायद ही कोई और संदर्भ है, क्योंकि नई कुलीनता मामलुकों को उखाड़ फेंकने के बाद तुर्किक दासों की शक्ति को कम करना चाहती थी। दिल्ली सल्तनत का एक प्रमुख सैन्य योगदान भारत के मंगोल साम्राज्य के आक्रमणों को खदेड़ने में उनके सफल अभियान थे, जो भारतीय उपमहाद्वीप के लिए विनाशकारी हो सकते थे, जैसे चीन, फारस और यूरोप के मंगोल आक्रमण। यदि दिल्ली सल्तनत न होती तो संभव है कि मंगोल साम्राज्य भारत पर आक्रमण करने में सफल हो गया होता। सेनाओं की ताकत समय के अनुसार बदलती रहती है। नागरिकों पर हमले, जबकि मध्ययुगीन युद्ध में शहरों की बर्खास्तगी असामान्य नहीं थी, दिल्ली सल्तनत की सेना ने भी अक्सर अपने सैन्य अभियानों में शहरों को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। जैन इतिहासकार जिनप्रभा सूरी के अनुसार, नुसरत खान की विजय ने गुजरात के आशापल्ली, आधुनिक अहमदाबाद, वंथली और सूरत सहित सैकड़ों शहरों को नष्ट कर दिया। इस खाते की पुष्टि जियाउद्दीन बर्नी ने की है। इतिहासकार रिचर्ड ईटन ने दिल्ली के सुल्तानों द्वारा मूर्तियों और मंदिरों के विनाश के एक अभियान को सारणीबद्ध किया है, जिसमें कुछ वर्षों के साथ साथ मंदिरों को अपवित्रता से बचाया गया था। अपने पेपर में उन्होंने दिल्ली सल्तनत के दौरान भारत में 1234 से 1518 तक हिंदू मंदिरों को अपवित्र या नष्ट किए जाने के सैंतीस उदाहरणों को सूचीबद्ध किया है, जिसके लिए उचित सबूत उपलब्ध हैं। उन्होंने नोट किया कि मध्ययुगीन भारत में यह असामान्य नहीं था, क्योंकि 642 और 1520 के बीच प्रतिद्वंद्वी भारतीय राज्यों के खिलाफ हिंदू और बौद्ध राजाओं द्वारा मंदिर की अपवित्रता के कई रिकॉर्ड किए गए थे, जिसमें विभिन्न हिंदू देवताओं के भक्तों के साथ साथ हिंदुओं, बौद्धों के बीच संघर्ष शामिल था।
और जैन। उन्होंने यह भी नोट किया कि दिल्ली के सुल्तानों के भी कई उदाहरण थे, जिनके पास अक्सर हिंदू मंत्री होते थे, जो मुस्लिम और हिंदू दोनों स्रोतों के अनुसार मंदिरों की सुरक्षा, रखरखाव और मरम्मत का आदेश देते थे। उदाहरण के लिए, एक संस्कृत शिलालेख में लिखा है कि सुल्तान मुहम्मद बिन तुगलक ने अपनी दक्कन विजय के बाद बीदर में एक शिव मंदिर की मरम्मत की। अक्सर दिल्ली के सुल्तानों द्वारा विजय के दौरान मंदिरों को लूटने या क्षतिग्रस्त करने और फिर विजय के बाद मंदिरों को संरक्षण या मरम्मत करने का एक पैटर्न था। यह पैटर्न मुगल साम्राज्य के साथ समाप्त हो गया, जहां अकबर के मुख्यमंत्री अबुल फजल ने गजनी के महमूद जैसे पहले के सुल्तानों की ज्यादतियों की आलोचना की। कई मामलों में दिल्ली के सुल्तानों द्वारा नष्ट किए गए मंदिरों के ध्वस्त अवशेषों, चट्टानों और टूटे हुए मंदिरों के टुकड़ों को मस्जिदों और अन्य इमारतों के निर्माण के लिए पुनः उपयोग किया गया था। उदाहरण के लिए, दिल्ली में कुतुब परिसर को 27 हिंदू और जैन मंदिरों के पत्थरों से कुछ खातों से बनाया गया था। इसी तरह महाराष्ट्र के खानपुर में मुस्लिम मस्जिद को लूटे गए हिस्सों से बनाया गया था और हिंदू मंदिरों के अवशेषों को ध्वस्त कर दिया गया था। मुहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली सल्तनत की शुरुआत में नालंदा और ओदंतपुरी विश्वविद्यालयों में बौद्ध और हिंदू पुस्तकालयों और उनकी पांडुलिपियों को नष्ट कर दिया। मंदिरों को नष्ट करने और हिंदू मूर्तियों के चेहरे या सिर के विरूपण के अभियान का पहला ऐतिहासिक रिकॉर्ड ग्यारह सौ तिरानवे से ग्यारह सौ चौरानवे तक राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में गौरी की कमान में चला। मामलुक और खिलजी के तहत मंदिर की अपवित्रता का अभियान बिहार, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र तक फैल गया और तेरहवीं शताब्दी के अंत तक जारी रहा। चौदहवीं शताब्दी में मलिक काफूर और उलुग खान के तहत तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु में और पंद्रहवीं शताब्दी में बहमनियों द्वारा अभियान का विस्तार किया गया। चौदहवीं शताब्दी में तुगलकों के शासन में उड़ीसा के मंदिरों को नष्ट कर दिया गया था। विनाश और अपवित्रता से परे दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों ने कुछ मामलों में क्षतिग्रस्त हिंदू, जैन और बौद्ध मंदिरों के पुनर्निर्माण पर रोक लगा दी थी और उन्होंने पुराने मंदिरों की मरम्मत या किसी भी नए मंदिरों के निर्माण पर रोक लगा दी थी। कुछ मामलों में अगर संरक्षक या धार्मिक समुदाय जजिया शुल्क कर का भुगतान करता है तो सल्तनत मंदिरों की मरम्मत और निर्माण के लिए एक परमिट प्रदान करेगा। उदाहरण के लिए, चीनी द्वारा सल्तनत सेना द्वारा नष्ट किए गए हिमालयी बौद्ध मंदिरों की मरम्मत के प्रस्ताव को इस आधार पर अस्वीकार कर दिया गया था कि इस तरह के मंदिर की मरम्मत की अनुमति केवल तभी दी जाती थी जब चीनी सल्तनत के खजाने को जजिया कर का भुगतान करने के लिए सहमत होते थे। अपने संस्मरणों में फिरोज शाह तुगलक ने वर्णन किया है कि कैसे उन्होंने मंदिरों को नष्ट कर दी या और इसके बजाय मस्जिदों का निर्माण किया और नए मंदिरों के निर्माण की हिम्मत करने वालों को मार डाला।
दिल्ली सल्तनत के विभिन्न सुल्तानों के वजीरों, अमीरों और दरबारी इतिहासकारों के अन्य ऐतिहासिक अभिलेखों में उन मूर्तियों और मंदिरों की भव्यता का वर्णन किया गया है जिन्हें उन्होंने अपने अभियानों में देखा था और इन्हें कैसे नष्ट और अपवित्र किया गया था। अर्थव्यवस्था। कई इतिहासकारों का तर्क है कि दिल्ली सल्तनत भारत को अधिक बहुसांस्कृतिक और महानगरीय बनाने के लिए जिम्मेदार थी। भारत में दिल्ली सल्तनत की स्थापना की तुलना मंगोल साम्राज्य के विस्तार से की गई है और इसे यूरेशिया के अधिकांश हिस्सों में होने वाली एक बड़ी प्रवृत्ति का हिस्सा कहा जाता है। ज समय खानाबदोश लोग आंतरिक एशिया के कदमों से चले गए और राजनीतिक रूप से प्रभावी हो गए। एंगस मेडिसन के अनुसार 1000 और 1500 के बीच भारत का सकल घरेलू उत्पाद, जिसमें से सल्तनत का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था, 1500 में लगभग 80 प्रतिशत बढ़कर साठ पाँच अरब डॉलर हो गया। हालाँकि इन संख्याओं को संदर्भ में देखा जाना चाहिए। मेडिसिन के अनुमानों के अनुसार भारत का सकल घरेलू उत्पाद इसी समयावधि में जनसंख्या में लगभग 50 प्रतिशत की वृद्धि हुई, जो प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद में लगभग 20 प्रतिशत की वृद्धि के बराबर है। इसी अवधि में विश्व सकल घरेलू उत्पाद दोगुने से अधिक हो गया और भारत की प्रति व्यक्ति जीडीपी चीन से पीछे रह गई, जिसके साथ यह पहले बराबर थी। दिल्ली सल्तनत के तहत भारत की जीडीपी हिस्सेदारी लगभग 30 प्रतिशत से घटकर 25 प्रतिशत हो गई और 20वीं शताब्दी के मध्य तक घटती रहेगी। यांत्रिक उपकरणों के संदर्भ में बाद में मुगल सम्राट बाबर दिल्ली सल्तनत में जलचक्र के उपयोग का विवरण प्रदान करता है, जिसे कुछ इतिहासकारों ने यह सुझाव देने के लिए लिया है कि जल चक्र दिल्ली सल्तनत के तहत भारत में पेश किया गया था। हालाँकि इसकी आलोचना की गई है उदा सिद्दीकी द्वारा, और इस बात के महत्वपूर्ण प्रमाण हैं कि यह उपकरण इससे पहले भारत में मौजूद था। कुछ लोगों ने यह भी सुझाव दिया है कि दिल्ली सल्तनत के दौरान ईरान से भारत में चरखा लाया गया था, हालाँकि अधिकांश विद्वानों का मानना कि इसका आविष्कार भारत में पहली सहस्राब्दी में हुआ था। वंगीय रोलर कॉटन जिनका आविष्कार तेरहवीं या चौदहवीं शताब्दी में हुआ था। हालाँकि इरफान हबीब कहते हैं कि विकास की संभावना प्रायद्वीपीय भारत में हुई, जो दिल्ली सल्तनत के शासन के अधीन नहीं था। 1330 और के बीच तुगलक द्वारा एक संक्षिप्त आक्रमण को छोड़कर 1335। हालाँकि भारत चीन के बाहर पहला क्षेत्र था जहां कागज का उपयोग किया गया था और पेपरमेकिंग छठवीं से सातवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत पहुंचा। इसका उपयोग केवल तेरहवीं शताब्दी में उत्तरी भारत में और पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी के बीच दक्षिणी भारत में व्यापक हो गया। हालाँकि यह स्पष्ट नहीं है कि क्या इस परिवर्तन को दिल्ली सल्तनत के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है, क्योंकि पंद्रहवीं शताब्दी के चीनी यात्री मा हुआन ने टिप्पणी की थी कि भारतीय कागज सफेद था और पेड़ की छाल से बना था, पेपरमेकिंग की चीनी पद्धति का।
समान विरोध के रूप में लत्ता और अपशिष्ट सामग्री का उपयोग करने की मध्य पूर्वी पद्धति के लिए कागज़ के आगमन के लिए चीन से सीधे मार्ग का सुझाव देना। समाज। आधुनिक इतिहासकारों के बहुत अनिश्चित अनुमानों के एक सेट के अनुसार, एक ईस्वी से एक हज़ार ईस्वी तक मध्य साम्राज्यों के युग के दौरान कुल भारतीय जनसंख्या काफ़ी हद तक 75 मिलियन पर स्थिर थी। 1000 से 1500 तक मध्यकालीन दिल्ली सल्तनत काल के दौरान, भारत ने 1000 वर्षों में पहली बार स्थायी जनसंख्या वृद्धि का अनुभव किया, जिसकी जनसंख्या 1500 ईस्वी तक लगभग 50 प्रतिशत बढ़कर 110 मिलियन हो गई। जबकि भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीन काल से मध्य एशिया के आक्रमणकारी रहे हैं, जो मुस्लिम आक्रमणों को अलग बनाता है वह यह है कि पूर्ववर्ती आक्रमणकारियों के विपरीत, जो प्रचलित सामाजिक व्यवस्था में आत्मसात हो गए, सफल मुस्लिम विजेताओं ने अपनी इस्लामी पहचान बनाए रखी और नई कानूनी और प्रशासनिक व्यवस्था बनाई। चुनौती दी और आमतौर पर कई मामलों में सामाजिक आचरण और नैतिकता की मौजूदा प्रणालियों को हटा दिया, यहाँ तक गैर मुस्लिम प्रतिद्वंद्वियों और आम जनता को भी काफ़ी हद तक प्रभावित किया। हालाँकि गैर मुस्लिम आबादी को उनके अपने कानूनों और रीति रिवाजों पर छोड़ दिया गया था। उन्होंने नए सांस्कृतिक कोड भी पेश किए जो कुछ मायनों में मौजूदा सांस्कृतिक कोड से बहुत अलग थे। इससे एक नई भारतीय संस्कृति का उदय हुआ जो प्राचीन भारतीय संस्कृति से भिन्न प्रकृति में मिश्रित थी। भारत में मुसलमानों का भारी बहुमत इस्लाम में परिवर्तित भारतीय मूल के थे। इस कारक ने संस्कृतियों के संश्लेषण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हिंदुस्तानी भाषा हिंदी, उर्दू दिल्ली सल्तनत काल में उभरने लगी, जो उत्तर भारत के मध्य इंडो आर्यन अपभ्रंश स्थानीय भाषा से विकसित हुई थी। अमीर खुसरो, जो उत्तर भारत में दिल्ली सल्तनत काल के दौरान तेरहवीं शताब्दी कुतुब अल दीन ऐबक के तहत 1206 में दिल्ली सल्तनत की शुरुआत ने मध्य एशियाई शैलियों का उपयोग करते हुए भारत में एक बड़े इस्लामी राज्य की शुरुआत की। मुस्लिम अभिजात वर्ग के लिए आवश्यक बड़ी इमारतों के प्रकार और रूप, जिनमें मस्जिदें और मकबरे सबसे आम थे, भारत में पहले बनाए गए लोगों से बहुत अलग थे। दोनों के बाहरी हिस्से में अक्सर बड़े गुंबद बने होते थे और मेहराबों का व्यापक उपयोग किया जाता था। इन दोनों विशेषताओं का शायद ही हिंदू मंदिर वास्तुकला और अन्य स्वदेशी भारतीय शैलियों में उपयोग किया गया था। दोनों प्रकार की इमारतों में अनिवार्य रूप से एक ऊँचे गुंबद के नीचे एक बड़ा स्थान होता है और पूरी तरह से आलंकारिक मूर्तिकला से बचना चाहिए जो हिंदू मंदिर वास्तुकला के लिए महत्वपूर्ण है। दिल्ली में महत्वपूर्ण कुतुब परिसर ग्यारह सौ निन्यानवे तक घोर के मुहम्मद के तहत शुरू किया गया था और कुतुब अल दीन ऐबक और बाद के सुल्तानों के अधीन जारी रहा। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, जो अब एक खंडहर है, पहली संरचना थी। अन्य प्रारंभिक इस्लामी इमारतों की तरह इसने नष्ट किए गए हिंदू और जैन मंदिरों के स्तंभों जैसे तत्वों का।
पुनः उपयोग किया, जिनमें से एक उसी साइट पर था जिसका मंच पुनः उपयोग किया गया था। शैली ईरानी थी, लेकिन मेहराब अभी भी पारंपरिक भारतीय तरीके से घुमावदार थे। इसके बगल में बेहद ऊँची कुतुब मीनार, एक मीनार या विजय मीनार है, जिसके मूल चार चरण तिहत्तर मीटर तक पहुँचते हैं, अंतिम चरण बाद में जोड़ा गया। इसका निकटतम तुलनित्र अफ़गानिस्तान में जाम की बासठ मीटर की पूरी ईंट मीनार है, सी। 1190, दिल्ली टावर की संभावित शुरुआत से एक दशक या उससे भी पहले। दोनों की सतहों को विस्तृत रूप से शिलालेखों और ज्यामितीय पैटर्न से सजाया गया है। दिल्ली में शाफ्ट को प्रत्येक चरण के शीर्ष पर बालकनी के नीचे शानदार स्टेलेक्टाइट ब्रैकेटिंग के साथ प्रवाहित किया जाता है। सामान्य तौर पर भारत में मीनारों का उपयोग धीमा था और अक्सर मुख्य मस्जिद से अलग कर दिया जाता है जहाँ वे मौजूद हैं। इल्तुतमिश का मकबरा 1236 में जोड़ा गया था। इसका गुंबद फिर से उभरे हुए झुरमुट अब गायब हैं और जटिल नक्काशी को एक अपरिचित परंपरा में काम करने वाले कार्वरों से कोणीय कठोरता के रूप में वर्णित किया गया है। अन्य तत्वों को अगले दो शताब्दियों में परिसर में जोड़ा गया। 1190 के दशक में शुरू हुई एक और बहुत ही प्रारंभिक मस्जिद राजस्थान के अजमेर में अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है, जिसे उसी दिल्ली के शासकों के लिए बनाया गया था, फिर से घुमावदार मेहराब और गुंबदों के साथ। यहाँ हिंदू मंदिर के स्तंभ और संभवतः कुछ नए अतिरिक्त ऊंचाई प्राप्त करने के लिए तीन तीन में ढेर किए गए हैं। दोनों मस्जिदों में बड़ी अलग स्क्रीनें थीं, जिनके सामने नुकीले नुकीले मेहराब जोड़ गए थे, शायद कुछ दशकों बाद इल्तुतमिश के अधीन। इनमें एक ईवान की नकल में केंद्रीय मेहराब लंबा है। भारत में पहली बार अजमेर में छोटे पर्दे के मेहराबों को अस्थायी रूप से बंद किया गया है। लगभग 1300 तक वावसौ के साथ सच्चे गुंबद और मेहराब बनाए जा रहे थे। दिल्ली में बलबन डी। बारह सौ सतासी का बर्बाद मकबरा जल्द से जल्द जीवित हो सकता है। कुतुब परिसर में अलाई दरवाजा गेट हाउस 1311 से अभी भी नई तकनीक के लिए एक सतर्क दृष्टिकोण दिखाता है, जिसमें बहुत मोटी दीवारें और एक उथला गुंबद है, जो केवल एक निश्चित दूरी या ऊंचाई से दिखाई देता है। लाल बलुआ पत्थर और सफ़ेद संगमरमर के साथ चिनाई के बोल्ड विपरीत रंग, फारस और मध्य एशिया में उपयोग किए जाने वाले पॉलीक्रोम टाइल्स के स्थान पर इंडो इस्लामिक वास्तुकला की एक सामान्य विशेषता बनने के लिए परिचय देते हैं। नुकीले मेहराब अपने आधार पर थोड़ा एक साथ आते हैं, एक हल्के घोड़े की नाल का मेहराब प्रभाव देते हैं और उनके आंतरिक किनारों को पुच्छल नहीं किया जाता है, लेकिन पारंपरिक स्पीयरहेड अनुमानों के साथ पंक्तिबद्ध किया जाता है, जो संभवतः कमल की कलियों का प्रतिनिधित्व करते हैं। जाली स्टोन ओपनवर्क स्क्रीन यहाँ पेश की गई हैं, वे पहले से ही मंदिरों में लंबे समय से उपयोग किए जा रहे थे। मुल्तान, पाकिस्तान में शाह रुकन आलम 1320।
से 1324 में निर्मित का मकबरा एक बड़ा अष्टकोणीय ईंट निर्मित मकबरा है जिसमें पॉलीक्रोम ग्लेजेड सजावट है जो ईरान और अफ़गानिस्तान की शैलियों के बहुत करीब है। लकड़ी का उपयोग आंतरिक रूप से भी किया जाता है। यह तुगलक वंश एक तीन दो शून्य एक चार एक तीन का सबसे पहला प्रमुख स्मारक था, जिसे इसके विशाल क्षेत्र के निरंतर विस्तार का दौरान बनाया गया था। यह एक सुल्तान के बजाय एक सूफी संत के लिए बनाया गया था, और कई तुगलक कब्रों में से अधिकांश बहुत कम उल्लासपूर्ण हैं। राजवंश के संस्थापक गियाथ अल-दीन तुगलक डी। 1325 का मकबरा अधिक कठोर, लेकिन प्रभावशाली है। एक हिंदू मंदिर की तरह, यह एक छोटे से आमलका और कलश की तरह एक गोल फिनियल के साथ सबसे ऊपर है। पहले बताई गई इमारतों के विपरीत, इसमें पूरी तरह से नक्काशीदार ग्रंथों का अभाव है, और यह ऊँची दीवारों और युद्धपोतों के साथ एक परिसर में बैठता है। इन दोनों मकबरों में बाहरी दीवारें थोड़ी अंदर की ओर झुकी हुई हैं। दिल्ली के मकबरे में 25 डिग्री तक, जैसे कई किलेबंदी मकबरे के सामने बर्बाद तुगलकाबाद किला, जिसे नई राजधानी के रूप में बनाया गया है। तुगलक के पास सरकारी वास्तुकारों और बिल्डरों का एक दल था, और इसमें और अन्य भूमिकाओं में कई हिंदुओं को नियुक्त किया गया था। उन्होंने कई इमारतों और एक मानकीकृत राजवंश शैली को छोड़ दिया। कहा जाता है कि तीसरे सुल्तान, फिरोज शाह आर. तेरह सौ इक्यावन माइनस अट्ठासी ने स्वयं इमारतों को डिज़ाइन किया था, और वह राजवंश का सबसे लंबा शासक और सबसे बड़ा निर्माता था। हिसार, हरियाणा में उनका फिरोज शाह पैलेस कॉम्प्लेक्स तेरह सौ चौवन में शुरू हुआ, एक खंडहर है, लेकिन कुछ हिस्सों की स्थिति ठीक है। उनके शासनकाल की कुछ इमारतें ऐसे रूप लेती हैं जो इस्लामी इमारतों में दुर्लभ या अज्ञात थीं। उन्हें दिल्ली में बड़े हौज़ खास परिसर में दफनाया गया था, जिसमें उनके काल और बाद की सल्तनत की कई अन्य इमारतें थीं, जिनमें कई छोटे गुंबददार मंडप शामिल थे, जो केवल स्तंभों द्वारा समर्थित थे। इस समय तक भारत में इस्लामी वास्तुकला ने पहले की भारतीय वास्तुकला की कुछ विशेषताओं को अपनाया था, जैसे कि एक उच्च प्लिंथ का उपयोग, और अक्सर इसके किनारों के चारों ओर मोल्डिंग, साथ ही कॉलम और ब्रैकेट और हाइपोस्टाइल हॉल। फिरोज की मृत्यु के बाद तुगलकों का पतन हुआ और दिल्ली के निम्नलिखित राजवंश कमज़ोर हो गए। निर्मित अधिकांश स्मारकीय इमारतें मकबरे थे। हालाँकि दिल्ली में प्रभावशाली लोदी उद्यान, फव्वारे, चारबाग उद्यान, तालाब, मकबरे और मस्जिदों से सुशोभित का निर्माण स्वर्गीय लोदी वंश द्वारा किया गया था। अन्य क्षेत्रीय मुस्लिम राज्यों की वास्तुकला अक्सर अधिक प्रभावशाली थी।